हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? Guys, compound C in the below reaction is. ना गाइस, अगर आप देखें ये एक Anhydride है जिसकी रिएक्शन बेंजीन से हो रही है in the presence of AlCl3। Now आप एक बात ध्यान रखें कि जो AlCl3 है एक लुईस एसिड है, ओके, ये एक लुईस एसिड है। ना उसके बाद जो ये प्रोडक्ट ए बना उसकी रिएक्शन अगेन PCl5 के साथ हुई और उसके बाद सेकंड स्टेप में इसी में हाइड्रोजिनेशन हो रहा है, राइट, जिसमें H2 gas है और palladium as a catalyst use हो रहा है और BaSO4 की प्रेजेंस में। ना आप एक बात ध्यान रखें, इस क्वेश्चन में जब भी PFSO4 इस तरह दिया जाता है एक पॉइजन का काम करता है, राइट। अगेन जो B बना उसमें NH2NH2 के साथ इसकी रिएक्शन कराई। NH2NH2 को बोलते हैं गाइस हम हाइड्रोजीन, और हमसे पूछा है ये final product C। Okay, so start करते हैं गाइस। नाउ अगर आप ये देखें गाइस, ये जो Anhydride दिया है, राइट, इसकी रिएक्शन हमें कहा है कि बेंजीन से कराइए और AlCl3 के साथ। नाउ गाइस एक बात ध्यान रखें, जब भी आप ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में करते हैं, राइट, सो कभी-कभी हमें डायरेक्ट जो जैसे इसमें AlCl3 है, कभी-कभी डायरेक्ट हमें जो रिएक्शंस है नहीं ध्यान रहती, तो आप एक बात ध्यान रखें, इसकी एक ट्रिक बताता हूँ आपकी। जब भी आपको कोई लुईस एसिड दिखे, जैसे AlCl3 हो गया, राइट, या BF3 हो गया, या फॉर एग्जांपल FeCl3 हो गया, अगर इस तरह के लुईस एसिड्स हों, राइट, तो आप क्या करें, इस लुईस एसिड जो ये कंप्लीट ये लुईस एसिड्स है इनको रिप्लेस कर दें आप HIN के साथ, यानी एसिड दे रहे हैं, राइट, ओके। नाउ जब आप इसको रिप्लेस कर देते हैं इस क्वेश्चन में, तो आप क्या पाते हैं कि जो ये लोन पेयर है, राइट, ये लोन पेयर इसमें अटैक करते हैं HIN के साथ, ओके। तो जब ये HIN के साथ अटैक करेंगे तो कुछ ये इस तरह से बन जाएगा, ओके, और यहाँ पे positive charge, so positive charge है तो ये एक इनमें से कोई सा एक बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा और जो हमारा इसमें जो प्रोडक्ट बनेगा ये कुछ इस तरह का हो जाएगा, यानी OH एंड जो ये ब्रेन बॉन्ड ब्रेक होगा, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज रहेगा तो पॉजिटिव चार्ज इधर आ जाएगा, राइट। ना इसमें ध्यान रखें जो ये RCOO है और इस पर जब पॉजिटिव चार्ज होता है जैसे ये, इसको आप एसाइल कैटायन बोलते हैं, और ये एक अच्छा स्टेबल कैटायन होता है, आयन होता है, राइट। Now अब इसकी जो ये प्रोडक्ट बना आपका, इसकी रिएक्शन हुई C6H6 के साथ, ओके। ना C6H6 guys, इसमें आपको लग रहा होगा टाइम, लेकिन जब आप इसमें डायरेक्ट करेंगे तो आपको टाइम नहीं लगेगा, ओके। ना जब C6H6 है के साथ रिएक्शन होगी तो आप ध्यान रखें guys, electrophilic, right, electrophilic substitution reaction होगी, राइट। Now जब भी इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में क्या होता है, जब भी आप बेंजीन है फॉर एग्जांपल और कोई इलेक्ट्रोफाइल ऐड करते हैं तो एक बेंजीन का जैसे H होता है उसे आप रिप्लेस कर दें और E को जोड़ दें, कैसे, कुछ इस तरह से, ओके। तो सिमिलरली इसमें क्या होगा, बेंजीन है, ये कैटायन है, तो ये जो कैटायन है किसी भी इससे जुड़ जाता है। सो, आपका जो ये प्रोडक्ट है कुछ इसमें इस तरह से दिखेगा, OH, और जो आयन है ये इधर जुड़ जाएगा, let's suppose इसे पीएच लिख देते हैं हम, ओके। सो आपका ये जो है ये आपका ए बन गया ना। इसकी रिएक्शन PCl5 और H2Pd-BaSO4 के साथ हुई। पहले हम H2 इसकी रिएक्शन PCl5 के साथ करते हैं, ओके। नेक्स्ट पेज में देखते हैं। सो गाइज एक मैं एक वीडियो बना चुका था आपको, आपके लिए कि जब भी आपको PCl5, PCl3, SOCl2, right, या red, red P plus Cl2, ये इस टाइप के कुछ कंपाउंड्स मिले, and to be more precise कि PX5, PX3, red P plus X2, और X यहाँ पे क्या होगा, क्लोरीन, ब्रोमीन, राइट। अगर इस टाइप के कुछ दिखते हैं तो आप सिम, और आपका जो रिएक्टेंट है उसमें OH दिख रहा है तो आप क्या करें, इनमें से अगर कुछ एक है तो OH को हटा के आप इसको Cl जो X है वो रिप्लेस कर दें, हैलाइड बन जाता है ये, राइट। इसकी एक मैं वीडियो बना चुका हूँ प्रॉपर तरीके से, आप उसमें देखें। सो इसमें क्या होगा, ये देखा कि इस PCl5 के साथ रिएक्शन हो रही है, OH रिप्लेस हो जाएगा। सो OH जब रिप्लेस हो जाता है तो कुछ ये अब इस तरह से आ गया, ओके, राइट। Now अब इसमें हम देखते हैं इसकी जो सेकंड स्टेप में रिएक्शन हुई H2PdN BaSO4 के साथ। Now guys आप एक बात ध्यान रखें, जो ये रिएक्शन है इसको एक स्पेसिफिक नाम दिया गया है जिसे आप बोलते हैं रोजनमुंड रिडक्शन, राइट। रोजनमुंड या रोजनमुंड रिडक्शन, रोजनमुंड या रोजनमुंड रिडक्शन जो भी आप बोलते हैं इसे। सो गाइस इसमें होता क्या है कि जब भी आपका कोई एसाइल हैलाइड है और उसका हाइड्रोजनेशन होता है on PD in the presence of BaSO4, right. Now BaSO4 इसमें पॉइजन का काम करता है और जिससे जो हाइड्रोजनेशन है वो वीक होता है यानी जो कंप्लीट हाइड्रोजनेशन ना होने की वजह पार्शियल हो जाता है, यानी आर सी डब्ल्यू एच पे ही रुक जाता है। यानी फर्दर जो हाइड्रोजनेशन है जैसे एल्कोहल्स में या उसके आगे हाइड्रोजनेशन नहीं होता, राइट, तो आर सी डब्ल्यू एच पे ही रह जाता है because of this P A S O four. Jin guys को ये कंफ्यूजन है कि पॉइजन क्या है क्या है, मैंने एक वीडियो बनाई है गाइज हाइड्रोजिनेशन पे, आप उसे चेक करें, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। ओके सो गाइज, जब ये ऐसा बना तो आपने देखा कि जब मैंने क्या कहा, ऐसा हेलाइड ही होंगे, ये जो हाइड्रोजनेशन का नहीं होगा। सो ये क्या होगा, इसको रिप्लेस करके आप एच जोड़ देते हैं, राइट। सो कैसा होगा, यहाँ पे Cl जुड़ा एंड अगेन यहाँ पे PH। Okay guys, so I hope आपको अब तक ये चीजें समझ में आई होंगी। सॉरी, ये H हो जाएगा। नाउ इसके बाद जो B बना उसकी रिएक्शन हुई आपकी हाइड्रोजन के साथ NH2 NH2। So again guys, मैं ये इस पे भी वीडियो बना चुका हूं। सो मैंने उस वीडियो में आपको क्या बताया था कि जब भी आपके कोई कार्बोनिल कंपाउंड है, बी it aldehyde, ये आर है गाइज, या कीटोन, ओके, जब भी आपके अमोनिया डेरिवेटिव्स के साथ इसकी रिएक्शन होती है, तो अमोनिया डेरिवेटिव मतलब NH2 और यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, एक्स वाई जेड कुछ भी, राइट। आपके में अगर NH2 present है, फॉर एग्जांपल अगर आपको थोड़ा और बताऊं, जैसे NH3 है अमोनिया, सो उसमें NH2 H NH2 लिख सकते हैं, NH2 present है। अगेन जैसे हाइड्रोजीन है NH2 NH2, right, कोई भी कुछ भी हो सकता है यहाँ पे। फॉर एग्जांपल जैसे NH2 है, यहाँ पे आप एनिलिन ले लें, बेंजीन में रिंग लगा के, ओके, सो कुछ भी हो, बस आपको अगर NH2 present है तो आपको क्या होता है कि इस तरह से लगा देता हूँ X, जो ये है H2O निकल जाता है, राइट। सिमिलरली इधर NH2X, ये जो है H2O निकल जाता है और जो कंपाउंड बनता है आपका कुछ इस तरह का बन जाएगा, राइट। सिमिलरली इस तरह से कुछ बन जाता है। इस तरह के कंपाउंड को आप ऑक्साइम्स बोलते हैं। आप उस वीडियो को चेक करें एक बार, आपके सारे डाउट्स क्लियर होंगे अगर नहीं आता आपको। और टू बी मोर स्पेसिफिक, जो एल्डिहाइड से बनते हैं उनको एल्डोक्साइम्स, और जो कीटोन से बनते हैं उनको बोलते हैं कीटोक्साइम्स, राइट। कीटोक्साइम और एल्डोक्साइम का आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर पे वीडियो बनाई है मैंने, उसे आप चेक करें। सो, अगर मैं अब इस क्वेश्चन को देखूं तो अब क्या होगा, अब NH2 NH2 के साथ इसकी रिएक्शन हो रही है, राइट। सो अब मैं यहां लिख देता हूं एक बार कि हुआ क्या कि ये डबल ओ है H, अगेन ये डबल ओ है, यहाँ PH है। अब क्या होगा, NH2 and NH2 दो रिएक्शन हुई। अगेन होगा क्या, जो ये H2O है एक इधर से निकल जाता है, राइट। अगेन ये H2 है इधर से निकल जाता है, राइट, ऐसे निकल गया गाइज इसका, राइट गाइज। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। तो अब होगा क्या, अब ये देखिए कि, अ, मैं इसे रब कर देता हूँ थोड़ा सा गाइज, I hope ये तो आपको दिख ही रहा होगा, राइट। तो ये जो होगा कुछ इस तरह से बन जाता है। यहाँ मैं एच लिख दूँ तो डबल बॉन्ड एन, ये पी एच लिख देता हूँ तो इधर डबल बॉन्ड एन, एन ए की ये, right guys. So I hope आपको ये समझ में आ रहा होगा। तो कैसे लिखा जाएगा दोबारा से लिख देता हूँ ऐसे, ये सिंगल ए इस तरह से एन एक ये यहाँ पे पी एच है यानी बेंजीन रिंग है एक, एन है इस टाइप से, और ये ऐसे। तो ये गाइस जो है आपका फाइनल आंसर है, राइट। सो I hope आपको ये चीज़ें समझ में आई होगी, answer C, right. I hope आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। So guys thank you for watching, like share and subscribe guys. और इसी तरह के कुछ क्वेश्चंस के लिए आप चैनल को शेयर कीजिए, वीडियो कीजिए, और कुछ अगर आपको कोई भी अगर कोई पर, कोई अपना पर्सनल लेवल पे क्वेश्चन है, राइट, किसी भी से रिलेटेड क्वेश्चन से रिलेटेड, तो या कुछ भी आप मुझको ईमेल कर सकते हैं Avesh chemistry at gmail dot com पे, या कमेंट्स में आप लिख सकते हैं, राइट। और एनी सजेशन कि मैं ऐसे चैनल को, कंटेंट को इम्प्रूव कर सकता हूँ, आपको कुछ कमी लग रही है, मोस्ट प्रोबेबली होगी कुछ, राइट, तो मैं I am always open to any criticism also. So bye guys, thank you.